दोस्तों, आज वो दिन आ गया है 9 सालों बाद जब नोएडा के supertech twin towers एक 100 मीटर ऊंचा, एक 97 मीटर ऊंचा, कुछ सेकंड्स में 9 से 14 सेकंड्स में जमीन पर बिखर के राख हो जाएंगे दोस्तों, या ढेर हो जाएंगे दोस्तों। इलाहाबाद कोर्ट का डिसीजन, फिर उसको चैलेंज किया गया, फिर सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन और फिर वेरियस पीआईएल्स, उन सब के बाद फाइनली आज वो दिन आ गया है 28 अगस्त 2022, दिन का समय 2:30 बजे, जब वो दोनों twin towers Noida सेक्टर 93 में एक्सप्लोजन की मदद से डिसमेंटल कर दिए जाएंगे। दोस्तों, इस पूरे प्रोसेस में अभी भी बहुत सारी चीज़ें ऐसे लोगों के बीच में या स्टूडेंट्स के बीच में कंफ्यूजन्स हैं, एम्बिक्यूटीज़ हैं कि उनको समझ नहीं आ रहा है कि ऐसा हुआ क्यों। क्योंकि मोस्टली जब उसको सर्च कर रहे हैं नेट पर या अन्य जगह पर तो ये लिखा आ रहा है कि सोशल या बिल्डिंग लॉज को वायलेट किया गया, लेकिन एग्जैक्टली टू बी प्रिसाइज वो एग्जैक्टली रूल्स क्या थे जिनका उल्लंघन इस बिल्डिंग बनाते हुए किया गया, वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। या मैं आपको ब्रीफ बताऊं कि इस वीडियो में क्या बताने वाला हूं। मैं आपको इस पूरी ब्रीफ वीडियो में तीन चीजों में आपको बताऊंगा। पहली चीज कि आपके पास कौन-कौन से रूल्स वायलेट किए गए इस बिल्डिंग्स को बनाने में। दूसरा चीज, एक्सप्लोजन की मदद से किस तरीके से ये बिल्डिंग आपके पास ढेर हो जाएगी 9 से 14 सेकंड्स में। और तीसरा चीज, इसके after effects near by area में या नियर बाय लोकेशंस में क्या होने वाले हैं। एक एक चीज को इस ब्रीफ वीडियो में हम देखते हैं। पहला चीज, कौन-कौन से रूल्स वायलेट किए गए। दोस्तों, मेजरली इसमें तीन रूल्स वायलेट किए गए हैं एनबीसी के अकॉर्डिंग, नेशनल बिल्डिंग कोड के अकॉर्डिंग। और उसमें पहला रूल है कि दो टावर्स के बीच में जो मिनिमम क्लियर गैप होना चाहिए था वो होना चाहिए था 20 मीटर। दोस्तों, जिन्होंने थोड़ा सर्च ज़्यादा डीप में किया है वो देख रहे होंगे कि 20 मीटर होना चाहिए, लेकिन उनको भी एक चीज़ बता दूं कि ये कोई ऐसा फिक्स्ड नहीं है। जैसे कि आपको बताऊं कि मिनिमम ग्रेड ऑफ कंक्रीट क्या यूज होना चाहिए आपके घरों की दीवार में या अन्य जगह पर, उसका अलग-अलग कंडीशंस पर, अलग-अलग एक्सपोजर्स में अलग-अलग कंडीशंस, अलग-अलग आंसर है। घर के लिए कुछ और हो सकता है, सी वाटर के लिए कुछ और हो सकता है, तो डिपेंड करता है कंडीशन कैसा है। उसी तरीके से इन दो के बीच में जो डिस्टेंस होना चाहिए था क्लियर गैप, वो 20 मीटर होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर क्लियर गैप मात्र 9 मीटर है।
ये सबसे बड़ा रूल जो उसका उल्लंघन किया गया। इसमें फिर बहुत सारी दलीलें आपके पास सुपरटेक से मिली कि सर वो जो 20 मीटर होता है वो तब होता है जब दो टावर कनेक्ट ना हो, हम तो इन टावर को कनेक्ट भी करेंगे, जैसे रेल्स को स्लीपर कनेक्ट करते हैं तो वो और उसको स्ट्रेंथन करते हैं या उनके पर्टिकुलर डिस्टेंस को मेंटेन करते हैं, ठीक है। तो उनके बहुत सारी दलीलें थी भाई, लेकिन ठीक है कोर्ट ने नहीं माना उसको और कोर्ट ने कहा कि ठीक है एक तो गलती आपकी ये हुई, पहली गलती कि क्लियर गैप जितना रखना चाहिए था 20 मीटर उतना नहीं है, सिर्फ 9 मीटर है। दूसरा चीज कौन सा रूल उल्लंघन किया गया, फायर एग्जिट के लिए आपके पास पर्टिकुलर कुछ स्पेसिंग या आपके पास लोगों के डिस्चार्ज के लिए, लोगों के आपके पास इवैक्यूएशन के लिए कुछ पर्टिकुलर एरिया होना चाहिए और उसको इस तरीके से नापा जाता है कि भाई इतने मिनट में इतने लोग बाहर निकल पा रहे हैं कि नहीं इस फलाना स्पीड से, ठीक है। लेकिन वहां पर जो स्पेसिंग थी या फायर एग्जिट्स थे उनकी विड्थ, उनकी ओपनिंग्स इतनी नहीं थी और वो जो पर्टिकुलर आपके पास होना चाहिए था कि इतने मिनट में इतने लोग डिस्चार्ज हो जाएं वो नहीं हो पा रहा है, तो दूसरा फायर एग्जिट था। और तीसरा चीज जो था कि जब ये टावर्स बने नहीं थे 2004 या 5 में, new Okhla industrial developer development authority जिसको नोएडा के नाम से जाना जाता है, उसने यहां पर सुपरटेक को कुछ एरिया सैंक्शन किया था, 2005 की बात है। उसके बाद बहुत लगातार अलग-अलग अंतराल पर अपडेट्स होते रहे। शुरुआत में इतनी ऊंची नहीं बनने वाली थी, लेकिन हर कुछ साल बाद नए-नए अपडेट्स होते गए और आपके पास यहाँ पर जो ग्रीन एरिया बनना था वो ग्रीन एरिया की जगह इन्होंने दो टावर बना दिए। तो आसपास के जो लोग थे उन्होंने ऑब्जेक्ट कर दिया कि जब हमने आसपास के जो सोसाइटीज थी सुपरटेक के वो भी सुपरटेक के टावर्स थे उसमें से कुछ, कि हमने जब लिया था तो आपने यहाँ पे हमको प्रोजेक्ट ग्रीन एरिया किया था और अब यहाँ पर आप बिल्डिंग बना रहे हैं। और आपको एक बात जानकर शायद से हैरानी होगी कि ये जो केस किया है ये यहीं की आरडब्ल्यू ने किया है, रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन, ठीक है। ऐसा नहीं है कि केस आपके पास भोपाल के किसी आदमी ने या इंदौर के किसी आदमी ने किया है, वह यहीं के लोगों ने केस किया है इस पर, ठीक है। और आपको बता दूं, सबसे पहले केस किया गया था, ये पहले पॉइंट पे ही चल रहे हैं, सबसे पहले केस किया गया था इलाहाबाद हाई कोर्ट ने, जिसने लोगों के आरडब्ल्यूए के फेवर में दिया था कि भाई तोड़ो उसको। फिर सुपरटेक इसको चैलेंज किया डिसीजन को सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने भी फाइनली इलाहाबाद कोर्ट की ही बात मानी कि ठीक है तोड़ो उसको, आरडब्ल्यूए के फेवर में दिया। और आज के समय ये स्थिति है कि फाइनली जो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आपको ये तोड़ना तो है ही, प्लस तोड़ने का खर्चा भी सुपरटेक को ही उठाना है। दूसरा, इन लोगों ने जहां जिन्होंने इस पे इन्वेस्ट किया है उनको पैसा रिटर्न करना है with 12% rate of interest interest every year. मतलब किसी ने 10 साल पहले पैसा दिया था 1 लाख रुपए या 1 करोड़ रुपए, तो 1 करोड़ के साथ साथ उसको 12% इंटरेस्ट का पैसा भी देना है।
और इसको जो तोड़ने वाली कंपनी एडिफिस कंपनी है, और जो अफ्रीका की जेट कंपनी के साथ इसको तोड़ेगी, उस कंपनी का पैसा भी आपको इसी ने देना है, इसी कंपनी को देना है। तो सबका पैसा वापस करना है, तोड़वाने का पैसा देना है। लेकिन तोड़वाने के पैसे में कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जो मेजर लॉस है वो ये लॉस है कि ये जो बिल्डिंग बनाने में पैसा वेस्ट हुआ है। तोड़वाने में आपके पास 20 करोड़, इसको डिसमेंटल करने में 20 करोड़ रुपए का खर्चा आएगा, जिसमें से approximately 13 to 15 crore will be recovered from the मलबा। जो भी यहां से आपके पास डर्बीज होंगी या मलबा होगा, उसमें 13 टू 15 करोड़ उसको बेच के आ जाएगा। तो टोटल जो नुकसान होगा 4-5 करोड़ का होगा। वो इतना बड़ा नहीं है जितना लॉस इसको कंस्ट्रक्शन करने में जो सौ करोड़ का लॉस हुआ है। ठीक है, इसके बाद सेकंड पॉइंट पे चलते हैं, हाउ एक्सप्लोजन विल वर्क. दोस्तों यहां पर जो बारूद लगाया जाएगा, जो 3700 केजी ऑफ बारूद है, 3700 केजी, और ये बारूद आपके पास लगाया जाएगा लगभग 9640 होल्स में। ठीक है, यहां पे ऐसे होल्स किए गए। कुतुब मीनार से ऊंची बिल्डिंग है, कुतुब मीनार की हाइट भी 73 मीटर है, उससे ऊंची बिल्डिंग है यहां पर। और 9600 होल्स लगभग में ये सैंतीस सौ किलो बारूद भरा जाएगा। और ज्यादा बारूद जो भरा जाएगा वो प्राइमरी नीचे ज्यादा आपके पास भरा जाएगा बारूद, नीचे ज्यादा होल्स हैं, नीचे ज्यादा एक्सप्लोजन यूज किया जाएगा। जैसे जैसे ऊपर करेंगे कम एक्सप्लोजन है, नीचे तोड़ दोगे तो अपना आप ही है, जब क्या है ना वो कहावत की जड़ी टूट गई तो पूरी मंजिल बिखर जाएगी। ठीक है, तो आपके पास वो इस तरीके से एक्सप्लोजन लगाया जाएगा कि वो सिमेट्रिकल हो, आपके पास वाई एक्सिस के वो सिमेट्रिकल हो, ऐसा नहीं कि यहाँ का पहले टूट गया वहां का नहीं टूटा, वो इंक्लाइंड होकर पता चला 4-5 बिल्डिंग को और लेके चला गया टावर, दो टावर टूटने थे, आसपास के टावर भी टूट गए। समझ रहे इस बात को, समझो थोड़ा टेक्निकली। आपके पास ये टावर है तो जब एक्सप्लोजन यहाँ पे हो रहा होगा तो उसी समय यहाँ पे भी हो रहा होगा। अगर एक तरफ के एक्सप्लोजन पहले हो गए तो हो सकता है कि बिल्डिंग आपके पास इंक्लाइन दूसरी जगह पे गिर जाए, आसपास के एरिया 100 मीटर लंबी है भाई, आसपास के एरिया को भी साथ ले डूबे। ओके, इसके बाद उन 3700 किलो के एक्सप्लोजन से तोड़ा जाएगा, सिमेट्रिक होगा। और जो आपके पास प्राइमरी एक्सप्लोजन होंगे ज्यादा होंगे वो नीचे होंगे। देखो उसमें दो टावर है, एक एपेक्स है एक सियान है। तो पहले आपके पास इनमें से एक टावर को तोड़ा जाएगा, एक्सप्लोजन लगाए जाएंगे, और उसके 4 से 5 सेकंड बाद दूसरे टावर को भी एक्सप्लोड किया जाएगा। दोनों को साथ में क्यों नहीं किया जा रहा? अदरवाइज हो सकता है इतने ज्यादा ह्यूज अमाउंट में हीट एनर्जी आपके पास आ जाए कि इसके अंदर का रिइंफोर्समेंट ही पिघल जाए। ठीक है, तो पहले एक को तोड़ा जाएगा, उसके 4 या 5 सेकंड बाद दूसरे को तोड़ा जाएगा, और टोटल 13-14 सेकंड्स में सब कुछ काम तमाम हो जाएगा आपके पास। ओके, ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर भाई नीचे कैसे आ गया था? उसका मेन कारण था कि जो <coughs> आपके पास एरोप्लेन्स में डीजल या केरोसिन जो भी इंजन ऑयल था, उसने इतना ज्यादा वहां पे फ्रिक्शन से एनर्जी प्रोड्यूस कर दी, हीट एनर्जी प्रोड्यूस कर दी कि वो जो सरिया था वो डिसमेंटल होकर नीचे कोलैप्स कर गया। ओके, थर्ड पॉइंट था हमारे पास क्या आफ्टर इफेक्ट्स क्या होंगे। दोस्तों आप सबसे पहले तो जब उसको तोड़ा जाएगा तो नीचे कुशन बिछाए जाएंगे। सबसे इंपॉर्टेंट है कि इतने ज्यादा वाइब्रेशन ना हो, इतनी ह्यूज बिल्डिंग आप तोड़ने वाले हो कि आसपास के लोगों को डिस्टर्बेंस की तो दूर की बात, कि डिस्टर्बेंस हो जाएगी, इतने ज्यादा आपके पास वाइब्रेशन ना हो कि आसपास की बिल्डिंग्स की फाउंडेशन या कॉलम क्रैक कर जाएं दोस्तों। ठीक है, तो ये तो दूर की बात कि आसपास के लोगों को डिस्टर्बेंस होंगी, वो तो सेकेंडरी है। प्राइमरी है कि भैया इतना वाइब्रेशन भी प्रोड्यूस हो सकता है अगर आपने एडिक्वेट अमाउंट में कुशन नहीं लगाया कि आसपास की बिल्डिंग्स की दिक्कत हो जाए। ठीक है, तो वो एडिक्वेट अमाउंट में कुशन आपके पास लगाना है ताकि वो नॉइज, वो वाइब्रेशन ना हो। लेकिन मैं कितना भी कह लूं या वो कंपनी, एडिफिस कंपनी कितना भी कर ले, आपके पास एनवायरनमेंट में जीरो चेंजेस नहीं आएंगे। एक हफ्ते तक चेंजेस आपके पास कुछ रहेंगे, डर्बीज या कुछ पार्टिकल सस्पेंडेड सॉलिड आपके पास वहां पर रहेंगे और वो धीरे धीरे करके पहले दिन, दूसरे दिन, तीसरे दिन डाइल्यूट होते जाएंगे और सात दिनों के बाद लगभग निन्यानवे दशमलव नौ परसेंट सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। ऑल्दो आसपास के एरिया को इवैक्यूएट करा दिया है, सुबह ही पा-, पाँच सौ मीटर तक पूरी आपके पास कोई आदमी जा सक-, जा सकता, सिर्फ छह आदमी वहां पर रहेंगे और वो जो छह आदमी वहां पर रहेंगे उनमें से भी सारे आदमी सौ मीटर से दूर पे वहां पे रहेंगे, क्योंकि बिल्डिंग की आई सौ मीटर ना कहीं, मतलब मोस्ट वर्स्ट केस में सौ मीटर में कहीं पे भी गिर सकती है। ऑल्दो ऐसा नहीं होगा, एक्सप्लोजन इस तरीके से लगाए गए हैं विदाउट एनी एसेंट्रिसिटी कि वो ऐसे नीचे ही कोलैप्स करेंगे, इधर ना गिरे। एक्सप्लोजन आपके पास वाई एक्सिस के अबाउट हमेशा सिमेट्रिक लगाया जाता है, नॉट सिमेट्रिक लगा दिया तो वो ऐसा गिर जाएगा आपके पास दूसरी तरफ को। ठीक है, तो आफ्टर इफेक्ट्स होंगे। इसके लिए आप देखेंगे ना कि नोएडा उस बिल्डिंग से दस किलोमीटर दूर दूर मेरे दोस्तों का घर है, उनके पास भी उनके सोसाइटी में नोटिस आ गया है कि प्लीज इस समय से लेके इस समय तक आपको अपनी खिड़कियां दरवाजे बंद रखने हैं, और आज की आसपास की सोसाइटी को तो पूरी तरीके से खाली करा ही दिया गया है। ओके, तो दोस्तों ये थी पूरी कहानी, पूरी टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस twin towers को लेकर जो मैंने आपको बताई। फिर भी कोई भी आपका डाउट्स या कोई भी चीज है तो please do let me know on the comment section, और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना यदि सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो, and do share this video to every other person. Okay, तो इसी के साथ मैं अभिनव नेगी आप सबसे लेता हूं विदा। धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।